हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel current affairs logics में। तो फ्रेंड्स, आज से कि हम इस वीडियो में आपके लिए लेके आए हैं एक current affairs का टॉपिक जिसमें हम कवर करेंगे books and authors 2024 के। देखिए जो भी सभी इंपॉर्टेंट बुक्स नहीं हैं, क्योंकि एग्जाम में टॉपिक इंपॉर्टेंट है, आपको एक से दो क्वेश्चन ज़रूर यहाँ से देखने को मिल जाएगा। तो उन सभी बुक्स के बारे में हम एमसीक्यूज़ को डिस्कस करने वाले हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको कुछ हिंट भी बताने वाली हूँ, कुछ ट्रिक ऐसी बताने वाली हूँ जिससे आपको बहुत ईजिली वो सभी बुक्स और उनके ऑथर्स याद हो जाएंगे। तो सिंपल आपको क्या करना है, सिर्फ इस वीडियो को पूरा देखना है। और अगर आपको हमारी ट्रिक्स अच्छी लगे तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें इसे ज़्यादा से ज़्यादा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारी इस वीडियो का पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल से, current affairs logics नाम है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अदरवाइज डायरेक्ट भी आप लोग current affairs logics सर्च करेंगे तो आपको हमारा जो ग्रुप है वो मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको हमारी सभी वीडियोस की पीडीएफ्स अवेलेबल हैं और बिल्कुल फ्री में आपको पीडीएफ प्रोवाइड की गई हैं। तो आइए फ्रेंड्स, आज के जो है इस इंपॉर्टेंट सेशन को करते हैं शुरू। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम कवर करने वाले हैं क्वेश्चंस के फॉर्म में इन सभी जो है बुक्स को और याद भी करते चलेंगे। पहला क्वेश्चन है, who is the author of the book जिसका टाइटल है द विनर्स माइंडसेट। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि बुक्स एंड ऑथर से ज़्यादा घुमा के क्वेश्चन आपको नहीं मिलता है, आपको बुक और उसके ऑथर का नाम एग्जैक्ट ऐसे याद रखना है, ठीक है। तो द विनर्स माइंडसेट की बात करें और इस बुक के ऑथर कौन है, तो फ्रेंड्स ये बुक देखिए लिखी है शेन वॉटसन ने। शेन वॉटसन क्रिकेट प्लेयर हैं और इन्होंने बुक लिखी है द विनर्स माइंडसेट। अब देखो याद हम इसको कैसे करेंगे, आप ऐसे देखो इसको एक दो ट्रिक आ, कैसे भी बना सकते हो। जैसे आप विनर्स से ले सकते हो कि जो विनर्स होते हैं ना, उनकी जो माइंड होता है ना वो बहुत शार्प होता है, है ना, वो बहुत शाणे टाइप के होते हैं, है ना, उनका माइंडसेट बहुत ज़्यादा शाणा होता है। तो शाणे से आप बना सकते हो शेन वॉटसन। या फिर जो माइंडसेट यानी जो अपने माइंड को बहुत चलाते हैं ना, है ना, तो वो क्या करते हैं, किसी की भी वाट लगा सकते हैं। तो आप इसको ऐसे भी रिलेट कर सकते हो। दोनों हिंट जो आपको अच्छी लगे आप उसको रिलेट कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, who translate the first Maghi novel, नाम है Phool Bahadur, into English. Question थोड़ा सा देखो अलग तरीके से है कि पहला माघी नोवेल है जिसका नाम है फूल बहादुर, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किसने किया था? तो इस नोवेल को देखिए इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था अभय के ने। तो वैसे फूल बहादुर जो नोवेल है ना वो जयंत पाटी का है, ठीक है, जयंत पाटी। और इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किसने किया था? अभय के ने। क्लियर है फ्रेंड्स, नेक्स्ट बात करते हैं, who is the author of the book titled Heavenly Islands of Goa. Heavenly Islands of Goa नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो फ्रेंड्स ये बुक लिखी है P S Sreedharan Pillai. P S Sreedharan Pillai जो है ना फ्रेंड्स, ये गोवा के गवर्नर हैं, ओके। तो इन्होंने बुक लिखी है, तो आप इसको गोवा से याद रखो कि गोवा के गवर्नर के द्वारा ही जो है फ्रेंड्स ये बुक लिखी गई है, जिसका नाम क्या है, हेवनली आइलैंड्स ऑफ गोवा जो है फ्रेंड्स इसका नाम है, ठीक है। आपको इस तरह से जो है फ्रेंड्स याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा, who is the author of the book. Title क्या है बुक का? नाइफ। तो नाइफ जो बुक है इसके ऑथर कौन है? ये बुक लिखी है सलमान रुश्दी ने। सलमान रुश्दी बहुत ही फेमस ऑथर हैं और इनके द्वारा बुक लिखी गई है कौन सी? नाइफ। अब देखो इसको कैसे याद करेंगे। नाइफ यानी हम इसको हिंदी में क्या कहते हैं? चाकू। अच्छा, जब भी हमारे चाकू लग जाता है, कट लग गया मान लो चाकू से, तो हम रोने लगेंगे, है ना, तो रुश जाएंगे, मतलब रोने लगेंगे। और कई बार तो लोग चाकू से किसी को मार भी देते हैं, मतलब उनकी डेथ कर देते हैं, तो डाई भी आ गया है ना, जैसे हमें मूवीज़ में दिखाते हैं कि चाकू मार दिया, एकदम उसको मार दिया, मर्डर कर दिया। सो, तो है इस बुक को आप ऐसे याद कर सकते हो ईजीली। इसके बाद देखिए who is the author of the book. Book का नाम है the law and spirituality reconnecting the bond. The law and spirituality reconnecting the bond नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? ये जो पुस्तक है लिखी है रमन मित्तल। देखिए इसके ना दो ऑथर हैं, एक का नाम है रमन मित्तल एंड सेकंड नाम है डॉक्टर सीमा सिंह। तो दोनों याद रखेंगे, प्रोफेसर रमन मित्तल और डॉक्टर सीमा सिंह जो है, इन दोनों ने बुक लिखी है द लॉ एंड स्पिरिचुअलिटी। और फ्रेंड्स इस बुक को देखिए रिलीज किसने किया है? वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने। तो ये एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन है जो कि ये भी पूछ सकते हैं कि इस बुक को रिलीज किया किसने है। अच्छा, इसको याद कैसे करेंगे? तो कोई ऐसे याद कर सकते हो, जो लॉ बनाते हैं ना, जैसे कानून, कानून क्यों बनाया जाता है? ताकि हम एक सीमा में रह सकें, है ना, हम जो है उस सीमा में रह सकें, उस सीमा में जो है वो, या आप कह सकते हैं कि, कि एक मैन जो है वो अपनी सीमा में रह सके, इसके लिए कानून बनाया गया है। तो मैन से रमन हो गया, सीमा में रहने से सीमा सिंह, लॉ से बुक का नाम हो गया the law and spirituality. Next हमारी बुक है the idea of democracy. The idea of democracy पुस्तक के कौन है लेखक? तो ये बुक किसने लिखी है? सैम पित्रोदा ने, ठीक है, सैम पित्रोदा ने बुक लिखी है द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी। तो आप ऐसे इसको रिलेट कर सकते हो, आइडिया ले सकते हो यहाँ से कि शाम के समय ना हमें बहुत बढ़िया बढ़िया आइडिया आते हैं, जब हम चाय की चुस्की मारते हैं ना इवनिंग टी वाली, तो उस टाइम पे बहुत अच्छे आइडियाज़ आते हैं। तो शाम से क्या बन गया? सैम हो गया, और आइडिया से हमारी बुक हो गई the idea of democracy. Next बात करते हैं फ्रेंड्स, अगली बुक है यू कैन कोच. कौन है यू कैन कोच बुक के ऑथर? तो इस बुक के ऑथर हैं सिद्धार्थ राजशेखर। सिद्धार्थ राजशेखर जो है यू कैन कोच बुक के ऑथर हैं। अब इसको आप कैसे देखो याद कर सकते हो।
तो आप इसको ऐसे रिलेट कर लीजिए कि जब आपकी मान लीजिए कोई कोच है, आप किसी भी चीज़ की अपने कोच से ट्रेनिंग ले रहे हो, तो आपको उनको सिद्ध करके दिखाना होगा कि आप उस काम को कर पाएंगे अच्छे से। मान लीजिए हम किसी भी स्पोर्ट को ले लेते हैं, चलिए हॉकी ले लेते हैं, है ना, कोई सा भी स्पोर्ट ले सकते हैं जो आपको पसंदीदा हो। तो अब हॉकी के कोच आपसे क्या उम्मीद रखेंगे कि आप अपने आप को सिद्ध करके दिखाओ। सिद्ध से बन जाएगा सिद्धार्थ राजशेखर। क्लियर है फ्रेंड्स? ट्रिक भी देखो, मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको ईजी से ईजी ट्रिक बताऊँ। चलिए बात करते हैं अगली इंपॉर्टेंट बुक की। नेक्स्ट है who is the author of the book जिसका टाइटल है the gems of Indian art. The gems of Indian art जो बुक है इसके ऑथर कौन है? तो ये बुक लिखी है हरीश खुल्लर ने। ठीक है, तो देखिए आप ऐसे इसको आर्ट के साथ में रिलेट कर सकते हो, आर्ट से आप ऐसे हिंट ले सकते हो कि आर्ट जो है ना आपको खुलकर रिप्रेजेंट करती है, मतलब आप अपनी आर्ट से ना अपने आप को खुलकर रिप्रेजेंट कर सकते हो। तो खुलकर से बन गया हरीश खुल्लर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who is the author of the book title the conspiracy to oust me from the presidency. कौन है इसके ऑथर? गोटाबाया राजपक्षे। तो इन्होंने बुक लिखी है the conspiracy to oust me from the presidency. इसको आप देखो ऐसे याद कर सकते हो, प्रेसिडेंसी से आप प्रेसिडेंट बना लो कि आप, हर कोई चाहता है ना कि वो प्रेसिडेंट बन जाए और क्या करे, राज करे, है ना। प्रेसिडेंट बनकर क्या करना चाहता है, हर कोई राज करना चाहता है। तो प्रेसिडेंट से हो गया प्रेसिडेंसी और राज से बन जाएगा हमारा गोटाबाया राजपक्षे। क्लियर है फ्रेंड्स यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who is the author of the book. Book का नाम क्या है? From a car shed to the corner room and beyond. कौन है इसके ऑथर? तो इस बुक के ऑथर हैं एस रमन। बुक का नाम याद रखेंगे, from a car shed to the corner room and beyond. इसको देखो कैसे हम इसको याद कर सकते हैं, बहुत इजी ट्रिक है, इसको आप ऐसे याद कर सकते हो। कॉर्नर रूम हम यहाँ से हिंट लेंगे कि हमें अपने रूम का ना एक कॉर्नर ऐसा अच्छा लगता है कि हमारा मन वहीं लगता है, मतलब हम उसी कॉर्नर को पकड़ के बैठे रहते हैं कि हमें वो बहुत ही बेस्ट लगता है कि यहाँ सुकून आ जाता है, एकदम मज़ा आता है, अच्छा लगता है ना अपने रूम का एक कॉर्नर ऐसा। तो उस कॉर्नर में क्या करता है, हमारा मन बहुत लगता है, तो मन से हो गया रमन। इसके बाद देखिए Lakshmi Murdeshwar Puri launched the book जिसका टाइटल है soloing the sun in which city. तो सोलोइंग द सन की ऑथर कौन है ये भी याद रखेंगे, लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी। और इन्होंने इस पुस्तक का विमोचन किस शहर में किया, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमारा जो आंसर होगा ना वो मुंबई है। मुंबई में इन्होंने अपनी बुक का जो है वो विमोचन किया था। अब देखो इसके ऑथर को हम कैसे याद करेंगे, सोलोइंग द सन, सन से ले लेंगे, सन थोड़ा हमारा इजी बन जाएगा। तो लक्ष्मी मुर्देश्वर पुरी, इसको आप ऐसे करो जैसे आजकल बहुत ज़्यादा गर्मी चल रही है, तो गर्मी में तो ऐसा लगता है कि सन जो है ना वो हमें पूरा का पूरा जला देगा, हमारा मर्डर ही कर देगा, ऐसा लगता है भैया। सन इतनी तेज़ सन की जो है वो, अ, धूप लगती है, तेज़ इतनी लगती है, तो पूरा जला देगा, पूरा से पूरी हो गया, ऐसा लगता है कि जैसे हमारा मर्डर ही कर देगा, मर्डर से मुर्देश्वर हो गया। ठीक है, दोनों वर्ड हमें रिलेट हो गए। तो नेक्स्ट बात करें, अच्छा ये जो नोवेल है ना ये उनके, अ, पेरेंट्स और जो महाराष्ट्र से उनके रूट्स से जुड़ी हैं उसी से ही इंस्पायर है ये नोवेल। नेक्स्ट है, who has released the book and video on Sagar Parikrama at Rajkot Gujarat. Rajkot Gujarat में सागर परिक्रमा पर एक पुस्तक और वीडियो का विमोचन किसने किया? तो ये किसने किया है? परसोत्तम रूपाला ने। ये जो डॉक्यूमेंट है देखिए, इसमें जो कोस्टल फिशरमैन है यानी जो तटीय मछुआरे हैं उनके सामने जो चुनौतियाँ आती हैं, उनका जो कल्चर है, उनका जो ट्रेडिशन है, उसके बारे में ही जो है इस बुक में जानकारी दी गई है। Next question, famous poet Prabha Varma has been selected for Saraswati Samman 2023 for his novel, जो कि है मलयालम लैंग्वेज में। ठीक है, तो उनके काम के लिए उनको चुना गया है सरस्वती सम्मान के लिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि किसे चुना गया है सरस्वती सम्मान के लिए? प्रभा वर्मा को। अब यहाँ पूछा है कि कौन से नोवेल के लिए उन्हें चुना गया है, तो नोवेल का नाम है रौद्र सात्विकम। ठीक है, इनके नोवेल का नाम भी ज़रूर याद रखेंगे। रौद्र सात्विकम जो है प्रभा वर्मा का एक पोएटिक वर्क है, काव्य कृति है, जो कि उन्होंने लिखी थी मलयालम लैंग्वेज में और ये पब्लिश हुई थी कब? 2022 में। बात अगर सरस्वती सम्मान की करें तो ये एक एनुअल प्राइज़ है। ये जो है वो फ्रेंड्स पिछले 10 वर्षों में प्रकाशित जो उत्कृष्ट साहित्यिक कृति है उसे दिया जाता है सरस्वती सम्मान। इसकी शुरुआत 1991 में हुई थी। सबसे पहला सरस्वती सम्मान किसे दिया गया था? हरिवंश राय बच्चन जी को। तो ये कुछ बेसिक सी बातें भी होती हैं जो कि हमारे इंपॉर्टेंट होती है, एग्जाम में हम लोगों से पूछ सकते हैं। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Who is the author of the book जिसका टाइटल है एक समंदर मेरे अंदर। ठीक है, बुक का नाम है एक समंदर मेरे अंदर और ये बुक किसने लिखी है? तो इसके ऑथर हैं संजीव जोशी। सो ऐसे याद करो, इसमें जीव ले लीजिए ट्रिक कि हर एक जीव के अंदर ना क्या होता है, एक जोश होता है। तो देखो जोश भी आ गया, जीव भी आ गया और अंदर से हो गया मेरे अंदर। संजीव जोशी ने इसमें देखिए अपनी, अ, कुछ एक्सपीरियंसेस, अपने इमोशंस, लाइफ को लेके जो उनके देखिए एक्सपीरियंस रहे हैं उन सभी को जो है यहाँ पे शेयर किया है। इसके बाद है next question, who is the author of the book जिसका नाम है the great flap of 1942, how the Raj panicked Over a Japanese non invasion. किसने लिखी है ये बुक? तो इस बुक के ऑथर हैं मुकुंद पद्मनाभन, जो है इसके ऑथर हैं। इसे आप ऐसे रिलेट कर सकते हो कि आजकल के जो लोग होते हैं ना, वो मुख से एकदम क्या करते हैं, फ्लैप हो जाते हैं। फ्लैप का मतलब हो गया एकदम पलट जाते हैं। आपके मुख पे कुछ और होंगे और आपके पीठ पीछे कुछ और होंगे, तो एकदम फ्लैप हो जाते हैं भाई। तो मुख से हो गया मुकुंद और फ्लैप देखिए बुक के नाम में आ रहा है, तो the graph great flap of 1942। इसके बाद है who is the author of the book, जिसका टाइटल है artificial intelligence and national security. ठीक है, किसने लिखी है ये बुक? तो इसके ऑथर हैं अनिल चौहान। अनिल चौहान की बात करते हैं तो ये भारत के जो हैं वो दूसरे सी डी एस हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। अच्छा, इसको याद कैसे करेंगे? अब देखो नेशनल सिक्योरिटी की अगर बात करते हैं तो हमारे भारत की या कोई भी देश है उसकी नेशनल सिक्योरिटी कभी भी निल नहीं होनी चाहिए। निल का मतलब है ज़ीरो नहीं होनी चाहिए, बहुत ही बढ़िया होनी चाहिए नेशनल सिक्योरिटी। तो निल में अगर हम ए और लगा दें तो क्या बन गया? अनिल बन जाएगा। इसके बाद है who has released a book, title है nine incredible years of Haryana government, emergence of a new and a vibrant Haryana. इस बुक को किसने रिलीज़ किया है? तो सूरजकुंड फरीदाबाद में इस बुक को रिलीज़ किया है जगदीप धनखड़ जी ने। Next, a book title conversations with Aurangzeb has been authored by. Conversation with Aurangzeb book किसने लिखी? तो इसकी ऑथर हैं चारू निवेदिता। तो देखिए जब हम कन्वर्सेशंस करते हैं, देखो कन्वर्सेशन हम एक दो लोगों से करेंगे तो इतना मज़ा नहीं आता, जब ज़्यादा से ज़्यादा चार लोग तो होने चाहिए, चार पांच लोगों में कन्वर्सेशन करने का मज़ा ही अलग होता है, है ना, इकट्ठे बैठ के पार्टी शार्टी हो जाती है। तो चार से बन जाएगा चारू निवेदिता। चारू निवेदिता ने जो बुक लिखी है ना, ये मुगल एम्परर की जो कॉन्ट्रोवर्शियली स्टोरी रही है उसके ऊपर ही जो है ये बुक लिखी है। Next, who is the author of the book, जिसका नाम है देखिए Assam's brave heart Lachit Barphukan. Assam के ब्रेव हार्ट लाचित बरफुकन नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? ये बुक लिखी है अरूप कुमार दत्ता ने। अब देखो इसको ना हम कैसे याद करेंगे, इसको हम लेंगे रूप से, कि आजकल वैसे तो लोगों को रूप रंग से बहुत जो है, अ, फ़र्क पड़ता है, लेकिन रूप रंग कैसा भी हो, आपका जो हार्ट है ना वो ब्रेव होना चाहिए, या आपका जो दिल है ना वो बहुत बड़ा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, साफ़ होना चाहिए, है ना। तो आजकल लेकिन उल्टा ही हो रहा है, है ना, लोग अरूपता या लोग रूप पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, वो अलग बात है, देखिए सबकी चॉइस है, लेकिन हमें तो हिंट लेनी थी तो हमने यहाँ से ले ली है।
एक और क्वेश्चन याद रखेंगे कि इस बुक को लॉन्च किसने किया है, ये भी पूछ सकते हैं, अमित शाह ने। इसके बाद देखिए बुक का नाम है an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy. So किसने लिखी है? एन अनकॉमन लव की ऑथर हैं चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी। ठीक है, याद रखेंगे चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी। तो जिससे हम प्यार करते हैं ना उसका चित्र हमारे अंदर बस जाता है, है ना। तो आप ऐसे इसको लव के साथ में याद कर लीजिए। आपको देखिए सिर्फ क्या करना है, एक हिंट लेनी है थोड़ा सा, ताकि आप अपने ऑप्शन के साथ उसे मैच कर सकें। अच्छा, नारायण मूर्ति जी की बात करें तो इन्होंने इन्फोसिस की स्थापना करी थी 1981 में, और इसलिए इनको कहा जाता है father of the Indian IT sector इनको कहा जाता है। इसके बाद देखिए वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने बुक रिलीज करी fertilising the future Bharat march towards fertiliser self sufficiency. Book को किसने रिलीज कर दिया? जगदीप धनखड़ ने। अब पूछा है इस बुक के ऑथर कौन है, तो डॉक्टर मनसुख मांडविया। डॉक्टर मनसुख मांडविया जो है हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं, इन्होंने इस बुक को लिखा है। अब देखो फर्टिलाइज़र हम यूज़ करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा तो एक तरीके से हमारी हेल्थ प्रभावित हो सकती है, है ना। तो आप इसको हेल्थ मिनिस्ट्री से रिलेट कर रहे हैं। इस बुक को केमिकल और फर्टिलाइज़र मिनिस्टर डॉक्टर मनसुख मांडविया जी ने लिखा है और इस पुस्तक का जो हिंदी वर्जन है उसका टाइटल है उर्वरक आत्मनिर्भरता की राह। नेक्स्ट है फोर स्टार ऑफ डेस्टिनी। किसने लिखी है book? Four star of destiny book के ऑथर हैं general Manoj Mukund Naravane. Option B यहाँ पर बिल्कुल सही है। अच्छा, ये बुक जो है ना फ्रेंड, जनरल मनोज मुकुंद नरवणे जो है ना उनकी ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है, इसको याद रखेंगे four stars of destiny. So आप ऐसे याद करो कि डेस्टिनी जो होती है ना, जो हमारी आ, हिंदी में क्या बोलेंगे डेस्टिनी को, मीन्स भाग्य आपका, कि भाग्य की बात करें ना डेस्टिनी की, हर किसी नर को डेस्टिनी पे विश्वास ज़रूर करना चाहिए, ठीक है, तो नर से नरवणे हो जाएगा। सो, ये जो बुक है ये 2020 में देखिए जब लद्दाख स्टैंड ऑफ था तो उस दौरान जो इंपॉर्टेंट चीज़ें रिवील हुई थी उसी का ये खुलासा करती है। इसके बाद देखिए बुक का नाम है Zeba an accidental super hero. ये बुक लिखी है एक्ट्रेस हुमा कुरैशी। हुमा कुरैशी जो है इसकी ऑथर हैं Zeba an accidental super hero. अगली बुक है देखिए who has launched the book नए भारत का सामवेद इन न्यू दिल्ली। तो नई दिल्ली में जो है नए भारत का सामवेद जो बुक है, इस बुक का विमोचन किसने किया है? रामनाथ कोविंद जी ने। तो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट जो है उनके द्वारा जो है ये बुक लॉन्च की गई। इस बुक में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर, संविधान पर जो भी भाषण है उनका संकलन दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, welcome to paradise book is written by which personality? Welcome to paradise book किसने लिखी है? ट्विंकल खन्ना ने। अच्छा, अगर हम पैराडाइज यानी स्वर्ग की बात करें तो हम ऐसा इमेजिन करते हैं कि स्वर्ग जो है बहुत सुंदर होगा, पैराडाइज बहुत सुंदर होगा और वहाँ पे स्टार्स बहुत ज़्यादा ट्विंकल करते होंगे, ऐसे आप इसको रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won the Oxford book store book cover prize 2024 for the book beautiful. Book का नाम देखिए है द बुक ब्यूटीफुल, ये बुक का ही नाम है और इस बुक के लिए देखिए Oxford book store book cover prize किसने जीता है? तो ये प्राइज़ जीता है भावी मेहता ने। क्वेश्चन देखिए इसमें ये भी पूछ सकते थे कि कौन सी बुक के लिए उन्हें ये प्राइज़ मिला है, तो इसलिए इस बुक का नाम भी आप लोग ज़रूर याद रखिए, द बुक ब्यूटीफुल। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे 2024 के सभी इंपॉर्टेंट बुक्स। जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स थी 2024 की वो मैंने सभी आपको करा दी हैं। अगर आप इससे पहले 2023 की बुक्स भी कवर करना चाहते हैं, देखिए आपके एग्ज़ाम के लिए आप चाहते हैं, 2023 की जनवरी से लेकर दिसंबर तक की जो है हमने ऑल्सो वीडियो अपलोड की हुई है। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी इस वीडियो का। अगर आप जनवरी टू दिसंबर की भी बुक देखना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें, उसमें भी आपको अच्छे से सभी चीज़ें कराई गई हैं। चलिए अब इतना सारी बुक्स आपको कराई हैं तो एक टेस्ट छोटा सा ले लेते हैं, देखते हैं आपने कितना ध्यान से हमारी वीडियो को स्टडी किया है। तो इस क्वेश्चन को आप बताइए, द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी। अब देखो बहुत इजी हिंट भी मैंने आपको बताई थी और वो आइडिया से हिंट थी, मैंने चले थोड़ा सा हिंट भी आपको दे दिया। अब आप मुझे बताएं कि इसके ऑथर कौन हैं। तो चलिए ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ते हैं, इसका आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और इसी के साथ हमारा बुक्स एंड ऑथर का ये सेशन यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो कैसा लगा आपको ये सेशन? अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, आपसे रिक्वेस्ट है। शेयर करें फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा। और फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है हाँ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम आपके लिए देखिए बहुत मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करने की जो आपके एग्ज़ाम में आपको बहुत हेल्प करे। तो उसके लिए आप भी हमारी थोड़ी सी मदद करें कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video.